हलो फ्रेंड्स दिल्ली वाली बार्वी में आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप जानते हैं ये है सपना का गर और अभी यहां सुबह का टाइम है और सभी सो रहे हैं तो आईए देखते हैं आगे क्या होता है तभी सपना उठकर आती है लक्षमी को चारा दे देती हूँ यह देखो बच्चे कैसे दादे के पास सो रहे हैं इन्ने स्कूल भी तो जाना है अभी जगाती हूँ इन्हें चिक्की, विक्की, उठो बेटा, अरे मम्मी, थोड़े दर सोने दो ना, अरे स्कूल नहीं जाना है, क्या, जल्दी उठो बेटा, ठीक है, उठो, विक्की, तुम भी उठो बेटा, तुम्हें भी तो स्कूल जाना है, अरे मम्मी मुझे बहुत जोर की चिच्ची आई है अभी विक्की को मत जगाओ ममा अगर वो जब जाएगा तो फिर उसे भी चिच्ची आजाएगी फिर वो मुझे जाने नहीं देगा अच्छा ठीक है मैं थोड़े दिर बात जगा दूँगी उसको तुम जाओ अरे बाप्रे बहुत तेज आई है जल्दी से दोड़ के जाना पड़ेगा और फिर चिच्ची वात्रूम चली जाती है तभी वहाँ अचानक से एक साप आ जाता है अरे बाप्रे ये साप कहां से आ गया ये बब्वान ये तो मुझे काट लेगा ममा कोई बचाओ बचाओ मुझे साप आ गया ममा ममा कोई बचाओ मुझे ओओ कौन रो रहा है कौन आवाज लगा रहा है सुब़ सुबह इतना ममी ममी दादी कोई बचाओ मुझे दादी ममा कोई तो आ जाओ पापा अरे ये तो चिक्की की आवाज लग रही है कहां है वो और इतना क्यों चिला रही है अरे मैं नीचे कैसे आओं आज साप ये मुझे काट के छोड़ेगा लगता है बचाओ मुझे कोई साप काट लेगा मुझे अरे ये चिक्की क्या बोल रही है कौन काटेगा उसे अभी चल के देखती हूँ अरे ये आवाज तो बात्रम से आ रही है प्लीज मुझे मत काटो प्लीज साप प्लीज मुझे मत काटो क्या हुआ चिक्की बेटा क्यों रो रही हो तुम अरे बापरी ये क्या इतना बड़ा साप दादी दादी मुझे बचा लो दादी ये साप मुझे काट देगा अरे कोई बचाओ बच्ची को हे बगवान मैं क्या करू मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा कोई बच्ची को हे बघवान बहु बहु जल्दी विवेग को बुलाओ घर में साप गुझा आया है जल्दी बुलाओ उसे क्या हुआ माजी अरे बापरी इतना बड़ा साप अब मैं क्या करू हे बगवान हट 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 मम्मी मुझे बचाओ ये साप मुझे काट लेगा ये भगवान मैं कैसे बचाओं ये भगवान मैं कैसे बगाओं इस साप को ये तो बच्ची को काट ही लेगा ये भगवान मैं विवेग जी को बुलाती हूँ विवेग जी जल्दी आईए चिक्की की जान खत्रे में है विवेक जी अरे क्या हुआ सब लोग क्यों इतना चिला रहे है चलो चल के देखता हूँ बचा कोई मुझे यह तो मेरी तरफ आ रहा है बचाओ क्या हुआ ममा चिक्की क्यों रो रही है अरे बेटा तुम धर मत जाओ बातरूम में साप गुस गया है क्या हुआ सपना क्या हुआ तुम क्यों इतना चिला रहे हो विवेक जी बातरूम में एक साप आ गया है और चिक्की बातरूम में यह जल्दी कुछ कीजी विवेक जल्दी बचाईए उससे प्लीज साप आगया लेकिन हमारे बार्त्रीम कि आया कहा से मैं अभी देखता हूं औरे बापरे यह तो बहुत बड़ा साप है सपना जल्दी क्रह्ण नंडाẳा लेकिश् Vel came आ ए चीए अनभ την री दंडा अभी लाती हूँ अरे डंडा कहा था कहा था अर्छल में वो रहा घबराऊ मत बेटा घबराऊ मत मैं आ गया हूँ तुम्हें कुछ ने होने कुत में नहीं होने हट तुम्हाई यह ले यह ले यह ले पापा बचभा के पापा तुम्हेह व्हे उपा डर गई है बच्ची अभी उस साप को भगाता हूँ ये ले ये ले अभी मेरी बेटी वो कटने चला था ये ले ये ले साप इधर आने लगा अरे विक्की जल्डी से उपर चड़ जाओ हाँ हाँ मैं उपर जाता हूँ अरे बापरे अब तो ये मेरे पीछे पढ़ गया आप मैं क्या करूँ हट भाग मेरे पीछे क्यों पढ़ा है भाग भाग विवेक जी चल्डी से खाट के उपर आ जाई है आपने तो आपको काट देगा ये अरे बापरे मैंने इसे डंडे से मारा है इसलिए ये मुझे काटना चाहता है ये लो बैट गया में उपर फिर साप जाडियों में भागने लगता है भगवान का लाख लाख सुकर है कि मेरे चिक्की को कुछ नहीं हुआ वरना ये साप तो बहुत ही खतरनाग था हाँ आज तो चिक्की बाल-बाल बची है मम्मी अब मैं अकेले बातरूम नहीं जाओंगी मुझे बहुत डर लग रहा है अब अरे बेटा डरते नहीं है मेरी बेटी तो बहुत बहादुरे देखो साप कैसे तुमारे डर से भाग गया अरे चिक्की एक बात बताओ तुम तो टोइलेट से उठके सिधे यहीं आ गई तो तुमने धोया कब? जी बाई फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही अगले अपिसोड में क्या होगा ये जानने के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा चैनल दिल्ली वाली बार भी बाबाई